studyiq ias अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों यह बात किसी से छुपी नहीं है कि किस तरीके से Pakistan ने तालिबान को लंबे समय तक शेल्टर प्रोवाइड किया है, टेररिज्म को शेल्टर प्रोवाइड किया है और उसको अपनी एक पॉलिसी बनाई है जिसके तहत वो पूरे दुनिया के ऊपर एक दबाव बना सके, भारत के ऊपर दबाव बना सके और कश्मीर लेने में उसको मदद मिल जाए। ये Pakistan की पॉलिसी रही है कि वो टेररिज्म को फैलाने की कोशिश करेगा। लेकिन आज यही उसका नतीजा है कि जिसकी वजह से Pakistan के ऊपर मुसीबतों का पहाड़ खड़ा हो गया है। आज वही तालिबान जो है वो Pakistan के खिलाफ खड़ा है और Pakistan की आर्मी को मार रहा है। और इसीलिए आप देखोगे यहां पर फाइनली Pakistan की तरफ से फाइनल वार्निंग दी गई है अफगानिस्तान को। शायद हमने इसे किसी में सोचा नहीं था। दो साल पहले जब तालिबान ने यहां पर टेक ओवर किया था अफगानिस्तान के ऊपर, तब ऐसा लग रहा था कि Pakistan और तालिबान तो कितने बड़े दोस्त हैं। लेकिन आज ये सिचुएशन है कि Pakistan Warning दे रहा है, चेतावनी दे रहा है। आप देख सकते हो ये headline, won't tolerate any more Pakistan latest threat to Taliban ruled Afghanistan over terror safe haven. तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, यहां पर Pakistan इतना क्यों बौखला गया है। इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि पिछले कुछ समय से कैसे जो अटैक है Pakistan के ऊपर वो बढ़े हैं। काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारा ये जो प्रीलिम से लेकर Interview तक का बैच है, तीन लाइव बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई से। मतलब आप में से जो लोग प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच लेना चाहते हैं, हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि आप में से जो लोग ऑप्शनल का बैच लेना चाहते हो तो इसी महीने से ये सभी ऑप्शनल के बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। आपके पास बड़ा मौका है, कॉम्बो आप ले सकते हो यहां पर। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहां पर जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि तालिबान को एक तरह से पनाह दी थी Pakistan ने काफी लंबे समय से, और आज के डेट में Pakistan के अंदर यहां पर जो इनसिक्योरिटी है वो लगातार बढ़ते जा रही है, क्योंकि वही तालिबान एक प्रकार से Pakistan के ऊपर अटैक कर रहा है। मतलब जो लोग Pakistan की सेना के ऊपर, Pakistan के लोगों के ऊपर अटैक कर रहे हैं, उनको शेल्टर देने का काम एक तरफ से अफगानिस्तान कर रहा है। ये मैप आप देख सकते हो कि Pakistan और अफगानिस्तान का एक बड़ा बॉर्डर यहां पर शेयर होता है। यहां पर जो दो प्रोविंसेस हैं Pakistan के, चाहे खैबर पख्तूनख्वा की बात करें या फिर बलूचिस्तान की बात करें, तो अफगानिस्तान की तरफ से कई सारे जो, जो टीटीपी के टेररिस्ट हैं, that is Tehreek Taliban Pakistan, वो इस साइड आते हैं, यहां पर रहते हैं, अटैक करते हैं और वापस चले जाते हैं। और उनको शेल्टर कहां मिलता है? अफगानिस्तान के जमीन पर। और इसकी वजह से कहीं ना कहीं Pakistan के जो लीडर्स हैं वो काफी बौखला गए हैं। और आप देख सकते हो Pakistan के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा आसिफ, उन्होंने यहां पर यह बयान दिया है।
कि अगर यहां पर तालिबान इसी तरीके से टेररिस्ट को पनाह देता रहेगा, जो लोग पाकिस्तान के ऊपर अटैक करते हैं उनको शेल्टर प्रोवाइड करता रहेगा, तो ये तालिबान के लिए और अफगानिस्तान के लिए ये सही नहीं होगा। इनफैक्ट अगर मैं आपको डिटेल में बताऊं तो जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा आसिफ, उन्होंने कहा कि Pakistan would no longer tolerate this, क्योंकि लगातार यहां पर खबर आ रही है कि जो टीटीपी के लोग हैं, और इनफैक्ट आपको पता होगा कि अभी रिसेंटली एक और यहां पर जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो सामने आया है, तहरीके जिहाद पाकिस्तान, वो भी लगातार अब अटैक करने लग गया है। वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में। लेकिन कहीं ना कहीं पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर का यह कहना था कि एक जो पड़ोसी देश को जैसा होना चाहिए था वो यहां पर अफगानिस्तान नहीं निभा रहा है। मतलब कि जो दोहा एग्रीमेंट हुआ था यूएस और अफगानिस्तान तालिबान के बीच में 2020 में, वो दोहा एग्रीमेंट को अबाइड नहीं कर रहा है। देखो, दोहा एग्रीमेंट का सबसे मेन मकसद था वो यही था कि अगर तालिबान यहां पर आता है, तालिबान सत्ता में आता है अफगानिस्तान के अंदर, तो वो टेररिज्म को फैलाएगा नहीं, मतलब कि अपने जमीन से टेररिज्म ना ना निकले ऐसा कोशिश करेगा तालिबान, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। दूसरी तरफ आसिफ, जो ख्वाजा आसिफ हैं पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर, उनको कह रहे हैं कि हम तो हर साल लगभग 50 से 60 लाख जो अफगान हैं उनको एक प्रकार से असाइलम प्रोवाइड करते हैं पाकिस्तान के अंदर, लेकिन दूसरी तरफ अफगानिस्तान क्या करता है हमारे लिए, अफगानिस्तान हमारे ऊपर ही अटैक कराता है, ऐसा पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर का कहना है। और इसी की वजह से उनका कहना था कि Pakistan will use all its resources to protect its land and citizens. सोच के देखिए, ये नौबत आ गई है। अ सिमिलर वार्निंग, वैसे मैं आपको बता दूं इसी साल के शुरुआत में कुछ इसी प्रकार की वार्निंग दी गई थी, लेकिन अभी तक का सबसे कड़ा जो वार्निंग होता है ना, चेतावनी आप कहते हो, वो इस बार यहां पर दिया गया है। और वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें तालिबान की, तो क्या तालिबान का कोई स्टेटमेंट आया इसको लेकर? देखो, तालिबान का कोई स्टेटमेंट नहीं आ रहा है। तालिबान ने यहां पर जो है कुछ भी नहीं बोला इसको लेकर, और तालिबान का कहना है कि ठीक है, ये लोग बोलते रहते हैं, होता रहता होगा। खैर, इसका मैं आपको बता दूं सिग्निफिकेंस क्या है। एक्चुअली क्या है कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ने ये जो वार्निंग दी है तालिबान को, वो एक दिन पहले अगर आप देखोगे तो खुद पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं उनकी तरफ से भी वार्निंग आया था। क्योंकि क्या हुआ है ना, पाकिस्तान की आर्मी के ऊपर एक ही दिन में यहां पर तीन अटैक हुए थे, जिसके जिसमें बताया जा रहा है कि 12 लोगों की मृत्यु हुई है। मैं आपको बताता हूं, ये पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान एरिया आप देख रहे हो ना, यहां पर आप देखोगे जोब, ये जो डिस्ट्रिक्ट है जोब डिस्ट्रिक्ट, और यहां पर एक और डिस्ट्रिक्ट है देरा बुक्ती, यहां पर जो पेट्रोलियम वगैरह है वो काफी पाया जाता है। तो इन दो डिस्ट्रिक्ट में यह अटैक किया गया, जिसमें टोटल 12 पाकिस्तानी सोल्जर्स की मृत्यु हुई है बलूचिस्तान के अंदर, जो कि अभी तक का मतलब पिछले एक डेढ़ साल से आप देखिए तो एक सिंगल डे में सबसे हाईएस्ट अटैक आप कह सकते हैं। इनफैक्ट ये चार्ट में भी आपको देखने को मिलेगा कि जब से तालिबान का शासन आया है अफगानिस्तान के अंदर 2021 से आप देख सकते हैं एक ही साल के अंदर अचानक से आपको जंप देखने को मिलेगा पाकिस्तान सोल्जर्स की जो मृत्यु हुई है उसमें। और अगर मैं टोटल अटैक की बात करूं, हर साल पाकिस्तानी आर्मी के ऊपर, पाकिस्तानी सोल्जर्स के ऊपर जो अटैक होते हैं, आप देख सकते हो किस तरीके से स्पेशली यहां पर तालिबान आने की वजह से अचानक से अटैक में इजाफा हुआ है। और 2023 में तो अभी पूरा साल भी खत्म नहीं हुआ है, अभी तो पूरा आधा साल बाकी है, लेकिन उसके पहले ही आप देख सकते हैं 313 अटैक हो चुके हैं। मतलब ये नंबर जो है आपको आगे आने वाले समय में और तेजी से बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। और इनफैक्ट यहां पर जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि एक और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन आ गई है, तहरीक जिहाद पाकिस्तान। उन्होंने ही अभी रिसेंटली यहां पर अटैक किया था। ये जो जोब रीजन आप देख रहे हो ना, ये जो डिस्ट्रिक्ट है, यहां पर 9 पाकिस्तानी सोल्जर्स की मृत्यु हुई थी और इसका जो जिम्मेदारी है वो लिया था तहरीक जिहाद। बेसिकली क्या है कि पाकिस्तान में आप देखोगे तो अचानक से नए नए प्रकार के जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो आते रहते हैं। एक्चुअली कोई, कोई वो नए ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, जो पहले कोई ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो क्या करते हैं, अपना नाम बदल लेते हैं ताकि यहां पर जो सिक्योरिटी फोर्सेस का एक तरह से ध्यान था पहले के ऑर्गेनाइजेशन में, वो ध्यान एक प्रकार से हट सके। तो इनको बताया जाता है कि ये जो तहरीक जिहाद पाकिस्तान है ये ता, तालिबान पाकिस्तान से रिलेटेड हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान टीटीपी जिनको कहा जाता है। और इनफैक्ट आप देखिए तो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ही नहीं, यहां पर जो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने भी यहां पर यह चीज कहा था कि अगर इसी तरीके से अफगानिस्तान की तरफ से हमें अटैक होता रहा तो हम इफेक्टिव रिस्पॉन्स देंगे, यहां पर हमारा रिस्पॉन्स बहुत ज्यादा तगड़ा होगा जिसको शायद तालिबान झेल नहीं पाएगा। और जो तालिबान रन गवर्नमेंट है काबुल ने, जैसा कि मैं आपको बताया, उनकी तरफ से इसको लेकर कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। और पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने भी इसी चीज को दोहराया कि जो तालिबान और यूएस के बीच में जो जो भी एग्रीमेंट हुआ था दोहा में, दोहा 2020 का एग्रीमेंट, उसको तालिबान को फॉलो करना चाहिए और अपने जमीन से जो जो टेररिस्ट हैं उनको वहां से हटाने की कोशिश करनी चाहिए। खैर इसके अलावा यहां पर मैं आपको यह भी बता दूं द रीबर्थ ऑफ टीटीपी के बारे में, क्योंकि अभी रिसेंटली देखने को मिला है कि जो भी अटैक्स हुए हैं पाकिस्तान के अंदर उसमें टीटीपी का बड़ा रोल था। एक्चुअली क्या है ना, 2021 के पहले अगर आप देखिए, जब तालिबान का शासन नहीं आया था अफगानिस्तान में, उसके पहले अगर आप देखोगे तो टीटीपी जो है वो दबा हुआ सा ऑर्गेनाइजेशन था, मतलब कि वो बहुत कोई मजबूत नहीं था, पाकिस्तान इजीली उसको हैंडल कर पाता था क्योंकि उसको सपोर्ट बड़ा नहीं मिल पाता था किसी और से। लेकिन क्या हुआ है कि जब से तालिबान आया है पाकिस्तान में, अफगानिस्तान के अंदर, इसकी वजह से ये जो टीटीपी है, तहरीके तालिबान पाकिस्तान, उसको पूरा सपोर्ट मिल रहा है अफगानिस्तान वाले तालिबान से। ध्यान रखिएगा ये दोनों अलग हैं लेकिन एक दूसरे को सपोर्ट करते रहते हैं। तो अफगानिस्तान की जो तालिबान है वो सपोर्ट करती है टीटीपी को, और टीटीपी का क्या कहना है, टीटीपी कह रही है कि हमें अफगानिस्तान के अंदर जो इस्लामिक लॉज हैं उसको इंप्लीमेंट करना है, हम नहीं चाहते कि जो डेमोक्रेसी जिस तरह से चीजें चल रही हैं वैसा नहीं चलना चाहिए, जो इस्लामिक लॉज हैं, इस्लामिक चीजें हैं, जो कट्टरपंथ जो जैसी चीजें हैं ना, उसको हम लागू करना चाहते हैं। इनफैक्ट एक बहुत ही दर्दनाक घटना हुआ था इसी साल के शुरुआत में, जनवरी के महीने में अगर आपको याद हो तो जो पेशावर सिटी है उसी के पास यहाँ पर ये आप देख सकते हो खैबर पख्तूनख्वा, ये जो ये जो प्रोविंस है, यहाँ पर आप देख पाएंगे पेशावर, जो कि अफगानिस्तान के बॉर्डर से काफी करीब है। वहां पर बताया गया कि एक अटैक किया गया जिसमें 100 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हुई। सोच के देखिए, 100 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हुई। It is one of the deadliest attack in the history by TTP. मतलब टीटीपी इतना बड़ा अटैक पहले करने की शायद सोच भी नहीं सकता था, लेकिन तालिबान के आने की वजह से उसके पास काफी हिम्मत आ गई है। इनफैक्ट इसकी वजह से आपको मैं बता दूं कि जब से तालिबान आया है, आपने सुना होगा कि जब यूएस छोड़कर जा रहे थे, जब अफगानिस्तान से यूएस जा रहे थे, तो उनके पास बहुत सारे सोफिस्टिकेटेड जो डिफेंस इक्विपमेंट हैं, जैसे एम सिक्सटीन हो गया, स्नाइपर राइफल हो गया, नाइट विजन थर्मल गॉगल्स हो गया, वो सारी चीज़ें जो टेररिस्ट हैं उनके हाथों में आ गई। और इसके अलावा काबुल प्रिजन के अंदर, जेल के अंदर बहुत सारे टीटीपी के फाइटर्स कैद थे, बंद थे। लेकिन तालिबान के आने की वजह से क्या हुआ, उन्होंने इन सारे टीटीपी की जो फाइटर्स हैं, टेररिस्ट हैं, उनको जेल से रिहा कर दिया। और रिहा करने की वजह से क्या हुआ, वो अब पाकिस्तान के अंदर पूरी तरह से आतंक मचा रखे हैं, जो कि पाकिस्तान ने कभी सोचा नहीं था। पाकिस्तान को लगा कि ये हमारे ही भाई बंधु हैं, ये हमारे ऊपर क्यों अटैक करेंगे। पाकिस्तान तो हमेशा से उन उनको जो है चाहता था कि ये लोग कश्मीर में एंटर करें, ये लोग भारत में अटैक करें, ये लोग ऐसी कोशिश चाहते थे पाकिस्तान। लेकिन आज कहीं ना कहीं जो पाकिस्तान की जो कोशिश थी वो पूरी तरह से नाकाम है। बेसिकली मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं। और जहां तक तालिबान का सवाल है, मुझे लग नहीं रहा कि तालिबान किसी प्रकार से पाकिस्तान की सुनने वाला है। अभी इसी साल की शुरुआत में आपको याद होगा कि तालिबान ने एक तरह से मॉक कर दिया पाकिस्तान को। आपको याद है ना 1971 का जो वॉर हुआ था, कैसे सरेंडर किया था पाकिस्तान ने बांग्लादेश के अंदर। यहां पर भारत के जनरल बैठे थे, पाकिस्तान के जनरल बैठे थे और उन्होंने साइन किया था और वो फोटो दिखाकर मॉक किया जा रहा था तालिबान के द्वारा। तो देखा जाएगा आगे क्या होता है, बट इस वार्निंग के बाद क्या तालिबान सुनता है कि नहीं सुनता है, या ऐसे ही अटैक होते रहेंगे पाकिस्तान में, ये समय बताएगा। लेकिन जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप सभी के लिए, क्या बता सकते हो कि पंजाब के अंदर लार्ज नंबर ऑफ कैनाल्स जो आपको देखने को मिलता है, उसमें से जो पानी है वो कौन से रिवर से आता है मेनली, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, upsc की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live, कोई भी बैच लेना हो studyiq पर। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।